सुमन वाजपेयी। बड़ी खबर से कर, करते हैं बुलेटिन की शुरुआत और अहम जानकारी आपको बता दें जहां पर नेशनल हेराल्ड केस में पूछताछ पूछताछ के विरोध में कांग्रेस पार्टी का प्रदर्शन, सोनिया से ED की पूछताछ का विरोध और कांग्रेस ने मनी लॉन्ड्रिंग कानून पर भी आपको बता दें सवाल उठाए हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, ED सोनिया गांधी से आज भी पूछताछ करेगी और इसी पूछताछ का विरोध कांग्रेस लगातार कर रही है। सड़कों पर हल्ला बोल कांग्रेस पार्टी का देखने को मिल रहा है। कांग्रेस ने मनी लॉन्ड्रिंग कानून पर भी सवाल उठा दिए हैं। तो फिलहाल ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, इस वक्त की अहम जानकारी आपको बता दें जहां पर नेशनल हेराल्ड केस में पूछताछ होगी सोनिया गांधी से, आज भी बताया जा रहा है पूछताछ होगी। कल लगभग छह घंटों तक आ, सवालों का जो दौर है वो चला था। बताया जा रहा है कि उस दौरान सोनिया गांधी के लिए थी, हालांकि कांग्रेसी सड़कों पर हल्ला बोलते हुए नजर आए थे, राहुल गांधी को हिरासत में भी लिया गया था। तो यह अहम खबर आपको हम बता रहे हैं, कांग्रेस ने मनी लॉन्ड्रिंग कानून पर भी अब सवाल उठा दिए हैं। इस वक्त की अहम जानकारी, ED से आज भी ED के सवालों का जवाब सोनिया गांधी को देना होगा। ED ने आज सोनिया गांधी को तलब किया है और बताया जा रहा है कि आज भी पूछताछ की खबर सामने आ रही है, जिसको लेकर कांग्रेस पार्टी इसका विरोध कर रही है। पूछताछ के विरोध में कांग्रेस का जोरदार प्रदर्शन भी देखने को मिल रहा है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर सोनिया से ED की पूछताछ का विरोध देखने को मिल रहा है। कांग्रेसी सड़कों पर उतरकर हल्ला बोलते हुए नजर आ रहे हैं और साफ तौर पर यहाँ पर न सिर्फ आ, आ, कई चीजों पर सवाल उठाए जा रहे हैं, बल्कि ED पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं और साथ ही साथ जो एजेंसियां हैं उन पर सवाल उठाए जा रहे हैं। नेशनल हेराल्ड केस में पूछताछ होगी, ये अहम खबर आपको हम बता रहे हैं। इसके पहले राहुल गांधी से भी एक लंबे वक्त तक पूछताछ चली थी, लेकिन अब जब सोनिया गांधी से पूछताछ हो रही है तो जोरदार प्रदर्शन कांग्रेसियों की ओर से किया जा रहा है। सोनिया से ED की पूछताछ का विरोध देखने को मिल रहा है। फिलहाल अहम खबर आपको बता रहे हैं, ED के सवालों का सामना आज सोनिया गांधी को एक बार फिर से करना होगा। हालांकि अभी आपने सुना कांग्रेस पार्टी की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भी कहा गया कि एज का और उनकी हेल्थ का ख्याल भी रखना चाहिए। लोकतंत्र में एक मजबूत विपक्ष का होना जरूरी है। हम लोकतंत्र में एक मजबूत विपक्ष के तौर पर खड़े हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि यहाँ पर चीज़ों का ध्यान रखा जाए। सोनिया गांधी इन चीज़ों को नहीं देखती थी। अभी आपने देखा यहाँ पर गुलाम नबी आज़ाद की ओर से भी बड़ी बातें कही गई थी और सोनिया से ED की पूछताछ का विरोध कांग्रेस पार्टी करती हुई नजर आ रही है। तो यह अहम खबर आपको हम बता दें। तो इस वक्त की अहम जानकारी आपको हम बता रहे हैं, नेशनल हेराल्ड केस में होगी पूछताछ। नेशनल हेराल्ड केस में सोनिया गांधी को सवालों का जवाब देना होगा। और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे साथ में दिल्ली से हमारे संवाददाता प्रिंस जायसवाल जुड़ चुके हैं। प्रिंस, सोनिया से ED की, ED की पूछताछ का विरोध जो है वो देखने को मिल रहा है, लेकिन फिलहाल आप बता रहे थे कि 11 बजे तक पहुंच सकती हैं दफ्तर, क्या जानकारी है आपके पास?
जी, मैं आपको बता दूँ कि कुछ ही समय पश्चात जो है सोनिया गांधी जो है यहाँ से निकलेगी और उसके बाद ED दफ्तर पहुंचेगी।
हम्म।
वहां पे जो है लगातार जो है ED जो है जो संबंध भेजी थी इनको, कल जो पूरा मामला जो है खुल के सामने नहीं आया था, कुछ सवालों के जवाब नहीं दी थी और आज जो है ED ने दोबारा अपने ED दफ्तर बुलाया है। और महज इससे पहले अगर सोनिया गांधी ED दफ्तर जाती उससे पहले हंगामा देखने को मिला जो उनके कार्यकर्ता और उनके बड़े जो लीडर्स हैं उनके रोडों पर, यानी एक सौ धारा, धारा 144 के उल्लंघन करते हुए जो दिल्ली पुलिस ने एक धारा 144 लगाई थी उसको भी उल्लंघन करते हुए आज जो है सभी कार्यकर्ता जो है वहां पे हुजूम बना करके रोडों पर धरना प्रदर्शन के लिए को बैठ गए। यानी सोनिया को लगातार जो है मानसिक टॉर्चर किया जा रहा है, ये जो है, अ, उनके बड़े लीडर्स और जो है उनके कार्यकर्ताओं का कहना है। महज कहीं ना कहीं सोनिया गांधी जो है डटी हुई है और सोनिया गांधी लगातार ED का सामना कर रही है और ED लगातार उनसे सवाल और जवाब का, अ, बौछार करे जा रही है। महज जिस तरीके से नेशनल हेराल्ड मामला जो था एक पत्रकारिता से जुड़ा हुआ जो पैसे को लेन देन के था, इसको जो है मोतीलाल वोरा जो है इनका सारा कार्यकारिणी देख रहे थे। जिस तरीके से सोनिया गांधी ने बताया लगातार जो है मोतीलाल वोरा के बोरा जो है इन, इन सभी, सभी कार्यकारिणी को देख रहे थे। महज आज जिस तरीके से ED लगातार राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, उनको सम्मन भेजी थी और उन ED दफ्तर बुला करके इनसे लगातार पूछताछ हो रही थी। महज, अ, सोनिया गांधी की तबीयत जो है कल, अ, थोड़ी देर जो है खराब हो गई, उनको जो है तुरंत ही डॉक्टर्स की टीम आई, अ, ED दफ्तर और उनका जो है तबीयत का जा-, जायजा लिया और उसके बाद जो है डॉक्टर्स वहां से चले गए। जी
बिल्कुल, लेकिन आज फिलहाल तबीयत को लेकर क्या कोई अपडेट है? क्योंकि अभी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कांग्रेस की हुई वो भी अपने दर्शकों को दिखाया था, जिसमें साफ तौर पर यह बात कही जा रही थी, जो भी कांग्रेस पार्टी के नेता थे, चाहे वो अशोक गहलोत हो या गुलाम नबी आजाद हो, वो यही कह रहे थे कि देखिए लोकतंत्र की मजबूती है एक मजबूत विपक्ष का होना, यही लोकतंत्र की पहचान है। लेकिन लोकतंत्र में कुछ चीजों का ध्यान भी रखा जाता है, जैसे सोनिया गांधी की हेल्थ और एज को भी ध्यान में रखना चाहिए। ये बड़ी बातें कांग्रेस की ओर से लगातार उठाई जा रही है। वो कह रहे हैं कि इस उम्र में पूछताछ एजेंसियों का जो दबाव होता है वो एक आम आदमी नहीं झेल पाता। ऐसे में सोनिया गांधी के लिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। यानी आज पूछताछ जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तब कांग्रेस पार्टी ने इन सारी चीजों को कहा है। क्या लगता है कि आज फिलहाल जो उनकी हेल्थ है, जो उनकी सेहत है, वो ठीक है? क्या आज जाएंगी पूछताछ के लिए?
देखिए, ये अभी मामला जो है गंभीर बना हुआ है कि किस तरीके से सोनिया गांधी जो है इस ED दफ्तर का जो है दौरा करती है। अगर उनकी तबीयत सही नहीं रही तो आज ED दफ्तर नहीं जा सकती है। जिस तरीके से जो है ल-, आ, तमाम बड़े लीडर्स जो है दिल्ली, आ, कांग्रेस दफ्तर में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो जानकारी दी है, उस पर कहने का मतलब ये है कि लगातार जो है विपक्ष की भूमिका निभा रही है सोनिया गांधी, महज उनकी एज और जो है उनके सेहत का भी ध्यान रखते हुए महज सोनिया गांधी का सेहत में अभी फिलहाल सुधार है। महज आप किस तरीके से वो ED दफ्तर की ओर जाती है और कि, क्या समय में बदलाव आ सकता है या कल जा सकती है, ये देखने का एक, अ, बात हो, बात होगी। महज अभी भी कोई बुलेटिन जो है जिस तरीके से चाहे सोनिया गांधी की तरफ से हो और चाहे जो है ED दफ्तर से हो, ऐसा कुछ आया नहीं है कि आज सोनिया गांधी ED दफ्तर नहीं जा सकती है। जी
बिल्कुल, यानी अब तक इस तरह की कोई जानकारी जो है वो सामने नहीं आ पाई है, लेकिन जो कांग्रेसी हैं उनका हल्ला बोल लगातार जारी है। और इसी पर विस्तार से और बातचीत करने के लिए हमारे साथ में न्यूज रूम से हमारे सहयोगी विशाल मिश्रा भी जुड़ चुके हैं। विशाल, देखिए पूछताछ हो रही है, पूछताछ जब होती है, जब भी किसी ऐसे बड़े राजनेताओं से, तो कल मुझे अच्छे से याद है जब राहुल गांधी को हिरासत में लिया गया, इसके बाद एक तस्वीर राहुल गांधी की ओर से ट्वीट की गई थी जिसमें लगभग चार दशक पहले की वो तस्वीर थी जब इंदिरा गांधी से पूछताछ हुई थी, उस दौरान वो अपनी गिरफ्तारी को लेकर सत्याग्रह पर उतर आई थी। कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन सारी चीजों को राजनीतिक तौर पर राहुल गांधी भुनाना चाहते हैं, क्योंकि सवाल सवाल उठ रहे हैं तो सवालों पर सत्याग्रह की क्या जरूरत आ पड़ी आखिर?
जी बिल्कुल, <clears throat> इन्हीं सवालों का जवाब भी कल राहुल गांधी ने दिया। राहुल गांधी ने कही ये चीज़ें कि मैं जो ये चीज़ें कर रहा हूँ ये सिर्फ मैं ED के लिए नहीं कर रहा हूँ कि सोनिया गांधी जी से कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष से आप पूछताछ कर रहे हैं, मैं ये सत्याग्रह कर रहा हूँ बेरोजगारी पर, महंगाई पर, देश के बदलते हालातों पर, हमारी विदेशी मुद्रा के कम होने पर, इन सब पे मैं सत्याग्रह कर रहा हूं।
हम्म हम्म
कांग्रेस पार्टी इन सब मुद्दों के साथ सत्याग्रह पे उतरी है। कल पत्रकारों ने जब उनसे पूछा कि अब आप कांग्रेस पार्टी सिर्फ एक परिवार की पार्टी होती सीमित आ रही, तो उस पर भी बार बार ये चीजें कही गई, क्योंकि लगातार राहुल गांधी ने चीजें साफ करी कि सत्याग्रह जिस तरह से हो रहा है, ये पूरा सत्याग्रह जो देश के हालात है, जो आपने खाने पर जीएसटी लगा दी है, पांच परसेंट बंद चीजों पर जीएसटी लगाई, उन सब चीजों पर सत्याग्रह है। ED की तो बात आप अपनी तरफ से जोड़ रहे हैं, ये राहुल गांधी का पक्ष है।
लेकिन विशाल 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 बिल्कुल बिल्कुल मैं आपकी यही बात जोड़ना चाहती थी कि जब मीडिया उनसे सवाल कर रहा था कि भाई किस चीज को लेकर सत्याग्रह है, तब बात हो रही थी बेरोजगारी की और भी बहुत सारे मुद्दे जो हैं फिलहाल देश में ताजा, उन मुद्दों को लेकर सवालों के जवाब में वो जवाब देते हैं। लेकिन जो भी नारे लग रहे थे, मैंने खुद ध्यान से सुना था इस पूरी चीज को, जब पूरा सड़कों पर कांग्रेसी उतरे हुए थे तो सिर्फ और सिर्फ ED और मोदी के विरोध में। सवाल ये उठता है कि पूरे मामले में अगर आपसे किसी भी चीज को लेकर एक एजेंसी सवाल कर रही है तो उनके सवालों का जवाब देना बनता है। ऐसे में पहले तो बचाव हो रहा है, उसके बाद इस तरह की बातें, राजनीति भी हो रही है, क्योंकि आप सत्याग्रह किसी और चीज को लेकर कर रहे हो, बाद में जब सवाल पूछे जाते हैं तो आप देश के मुद्दों को उठा देते हो। ये मुद्दे क्या अब से जब पूछताछ कुछ दिन पहले नहीं हो रही थी तब नहीं उठाए जा सकते थे? क्या टाइमिंग को लेकर सवाल नहीं उठेगा राहुल गांधी पर?
बिल्कुल, अब दिक्कत ये होती है ना कि जैसे भाजपा जो काम कर रही है, भाजपा के किसी नेता के लिए कुछ होता है तो वो राष्ट्रीय पर्व बना देते हैं, <clears throat> वो बीजेपी की ब्रांडिंग है।
हम्म जी।
कांग्रेस <clears throat> ने सत्याग्रह नाम लिया और सत्याग्रह से करने लगे। उन्होंने सोनिया गांधी के पूरे एंगल को सबसे ऊपर रखा, बेरोजगारी को पीछे रखा।
हम्म।
सबसे बड़ी चीज किस तरह से आप देखिए, सात आज आठवां दिन है संसद का, खबर क्या आ रही है कि किसी मुद्दे पर बहस हुई, सिर्फ ये खबर आती है कि आज फला पार्टी के 19 सांसद सस्पेंड कर दिए गए राज्यसभा से, सदन इतने दिन के लिए स्थगित, हमारे पैसे से सदन चल रहा है और हमारी बात नहीं हो रही है। ये बात राहुल गांधी ने भी कही। राहुल गांधी इसी चीज को कह रहे हैं कि कल की सात दिन होने के बाद भी एक भी दिन सदन में चर्चा नहीं हो पाई है। क्या ED और इन्हीं से नेताओं को रोका जाएगा? क्या डरा धमका के लोगों को रोक दिया जाएगा, सदन में नहीं जाने दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा? क्या विपक्ष को बिल्कुल दबा दिया जाएगा? आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी गुलाम नबी आजाद ने यही बात करी कि आप सिर्फ विपक्ष को कमजोर करने का काम कर सकते हैं, लेकिन विपक्ष जितना मजबूत होगा लोकतंत्र उतना खूबसूरत होगा, लेकिन इस गवर्नमेंट में ये नहीं हो रहा है।
हम्म।
ऐसा गुलाम नबी आजाद, अजय माकन सब लोग यही कह रहे हैं। सबका अब निशाना है कि आप विपक्ष को बोलने नहीं दे रहे हैं।
ठीक है। हम्म।
जहां जहां विपक्ष हल्का भी मजबूत होता है आप उन्हें तोड़ने का काम कर रहे हैं, आप उन्हें एजेंसी से डराने का काम कर रहे हैं। अब कांग्रेस एक नए तरीके से सामने आई है, जब से जयराम नरेश, पवन खेड़ा, इन लोगों ने कमान संभाली है। जो कांग्रेस का जो रवैया है चीजों को लेकर वो चेंज हुआ है। बिल्कुल अपने अध्यक्ष के लिए उतरना पड़ेगा। अगर अखिलेश यादव पे कोई एफआईआर दर्ज होती है तो तमाम समाजवादी पार्टी कार्यकारिणी निकल के सड़क पर धरना प्रदर्शन करती है, अपनी मांगे बताती हैं, अपनी चीजों को दिखाती हैं। तो वही कांग्रेस नहीं कर रही थी। बेशक वो राहुल गांधी से पहले पूछताछ हुई, उसमें ये करना पड़ा, लेकिन अब सोनिया गांधी है, अंतरिम अध्यक्ष हैं, कई बार की सांसद है, उनको दिखाना है कि कांग्रेस मुक्त भारत की जो बात कही जा रही थी कभी नहीं हो सकता, इसलिए कांग्रेस लगी।
ठीक। हम्म। बिल्कुल।
और 24 का चुनाव लगे हुए हैं, अगर कांग्रेस ये सब नहीं करेगी तो जो बातें वहां पर है वो कहीं ना कहीं सच होगी कि कांग्रेस में लीडरशिप की कमी है।
हम्म।
इनसे भी थोड़ा दिखाने के लिए भी धरना प्रदर्शन किए जा रहे हैं। गरिमा।
बिल्कुल, यानी इन सारी चीजों को कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं ध्यान में रख रही है। और देखिए 24 का चुनाव, जैसा कि आपने भी कहा, इन सारी चीजों को भी ध्यान में रखना है, मुद्दों को भी उठाना है और अपने अंतरिम अध्यक्ष के लिए लड़ाई भी लड़नी है। विशाल बने रहे हमारे साथ, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। हमारे साथ में दिल्ली से प्रिंस भी लगातार बने हुए हैं। प्रिंस, फिलहाल क्या अपडेट है आपके पास, क्योंकि वक्त जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, सोनिया गांधी के पहुंचने से जुड़ी कोई जानकारी क्या आप तक पहुंच रही है अभी?
जी, मैं, मैं आपको बता दूं कि सोनिया गांधी को जिस तरीके से ED ने भी सम्मान भेजा है, जो कल, अ, कई, अ, सवालों के दौरे में जो है उन्होंने कई, अ, जवाब नहीं दे पाई, महज अभी तबीयत की वजह से जो है अभी अल्टीमेटम नहीं आ पाया है कि सोनिया गांधी को ED दफ्तर जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा।
हम्म।
और अभी भी किसी भी तरीके की जानकारी, पुख्ता जानकारी जो है अभी मीडिया के पास नहीं आई है कि जो है Delhi, अ, Delhi के ED दफ्तर जो है सोनिया गांधी पहुंचे। अभी असमंजस में मामला है कि सोनिया गांधी दी-, अ, ED दफ्तर पहुंचेगी या नहीं पहुंचेगी, लेकिन कार्यकर्ता का हुजूम जो है लगातार सड़कों पे जारी है। जी।
बिल्कुल, यानी हुजूम जो है वो अभी भी जारी है। विशाल भी हमारे साथ में लगातार बने हुए हैं। विशाल, हमने देखा कि जो हल्ला है वो कांग्रेस पार्टी के जो भी लोग हैं वो लगातार बोल रहे हैं। राहुल गांधी से तो जब पूछताछ हुई थी तो कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्री तक उतर आए थे सड़कों पर। मुझे लगता है कि ये तस्वीरें किसी से छिपी नहीं रही हैं, पूरे देश ने देखा है। लेकिन सवाल ये भी उठ रहा है ना कि राहुल गांधी इतना सब कुछ कर रहे हैं, एक सवाल बराबर उठ रहा है कि ऐसे में आप ED पर भी सवाल उठा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी सिर्फ सरकार पर हमला नहीं बोल रही है, बल्कि जांच एजेंसी पर हमला बोल रही है। मुझे लगता है ये देश के लिए गलत होता है, क्योंकि जब जांच एजेंसियों पर सवाल उठते हैं तो उनकी विश्वसनीयता खत्म होती जाती है। ऐसे में देश कैसे आगे बढ़ेगा अगर एजेंसियों पर, जो सिर्फ किसी सरकार की नहीं होती, पूरे देश की होती हैं, वो सरकार पर भी जांच कर सकती है। अभी ED ने हाल ही में बंगाल में कितना बड़ा खुलासा किया, और ऐसे में अगर विश्वसनीयता पर ही सवाल उठ जाएंगे तो मुझे लगता है कि देश में बहुत सारे लोगों के मन में भी सवाल उठेंगे।
गरिमा, सिर्फ ये कांग्रेस की बात नहीं है, कोई भी पार्टी हो, जितनी भी पार्टी हैं वो लगातार ये सरकारी एजेंसियों को घेरने का काम करती हैं।
हाँ।
वो कोई भी सत्ता, देखिए अभी बीजेपी राज में है तो बीजेपी के लोग कहेंगे कि नहीं ED बहुत अच्छा काम कर रही है, कहीं यही काम कांग्रेस के लोग करेंगे तो कांग्रेस कहेगी ED बहुत अच्छा काम कर रही है।
हम्म।
इसमें पिसते सिर्फ वहां के अधिकारी हैं।
हम्म जी।
अभी वो दो तीन बड़े खुलासे कर देते हैं, उसके बाद ED शांत हो जाती है। क्या देखिए, सोचने वाली बात यह भी है कि एकनाथ शिंदे के पास भी ED गई थी, लेकिन पूछताछ संजय राउत से बहुत पुराने केस में होने लगी। इन चीजों को भी देखना चाहिए। बंगाल में भी कांग्रेस बार बार यही चीज कह रही है, कांग्रेस को जो चीजें कहनी है वो यही कह रही है कि आप एकनाथ शिंदे से पूछताछ क्यों नहीं हुई थी, आपने बंगाल में और बीजेपी के नेता थे उनके साथ क्यों नहीं है, मुकुल रॉय के केस क्यों खत्म हो गए, ये सब सवाल थे।
हम्म।
इन पे भी कांग्रेस घेर रही, कह रही कि आप हाँ ED है पूछताछ करेगी बिल्कुल, लेकिन जब मनी लॉन्ड्रिंग हुई नहीं, गुलाम नबी आजाद ने बयान दिया ना कि मनी लॉन्ड्रिंग जब हुई ही नहीं तो किस बात की ED पूछताछ कर रही है, सुप्रीम कोर्ट को इसमें दखल देना चाहिए, उन्होंने कोर्ट तक की बात कर ली।
हम्म।
तो ED एक वो विभाग हो चुका है जो जिस सरकार होती है उसको अपने हिसाब से चलाता है और वो विरोधियों की बात सुनता है। इन सब में पिसते बस ED के अधिकारी हैं।
बिल्कुल, यानी कहीं ना कहीं देखिए एजेंसी पर सवाल उठेंगे तो विश्वसनीयता कम होगी और देश की जनता जो है वो कम विश्वास कर पाएगी। प्रिंस भी हमारे साथ में लगातार बने हुए, प्रिंस के पास चलते हैं। प्रिंस, आप बता रहे हैं कि फिलहाल पहुंचने की जानकारी जो है वो सामने आ रही है, क्या कांग्रेस मुख्यालय के बाहर किस तरह के हालात हैं, इसको इससे जुड़ी कोई जानकारी है आपके पास? क्या कांग्रेसी जो है अभी नजर आना शुरू हो चुके हैं?
जी मैं आपको जी मैं आपको बता दूं कि हलचल जो है शुरू हो चुकी है और कुछ ही समय पश्चात जो है सोनिया गांधी का आने का जो है अल्टीमेटम शुरू हो जाएगा, यानी तो कुछ जो है बातें सामने आ सकती है कि सोनिया गांधी ED दफ्तर पहुंच सकती है।
हाँ।
और जिस तरीके से लगातार कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के नारे लग रहे हैं और लगातार जो है इनका हुजूम लगातार अब बढ़ता जा रहा है। दिल्ली पुलिस जो है कमान कस ली है, लगातार पैरामिलिट्री, बीएसएफ का फोर्स और दिल्ली पुलिस के जवान जो है लगातार सड़कों पे तैनात हो चुकी है बैरिकेडर्स के साथ। यानी पांच से छह गाड़ी सिर्फ अंदर ED दफ्तर के अंदर जाएगी और बाकी सभी कार्यकर्ता को, राजनेता को डिटेन किया जाएगा, वहां से हटा दिया हटा दिया जाएगा। जी।
बिल्कुल प्रिंस, आपके पास लौटेंगे और पूरी अपडेट और भी हम लेंगे, लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, एक और बड़ी।